So guys, welcome to my YouTube channel and today we will discuss on heat conduction through plane wall. Okay, so heat conduction through plane wall की बात करने से पहले हम बात करते हैं कुछ एजम्पशंस की। तो एजम्पशंस हम लेके चल रहे हैं कि यहाँ पर जो हम जो यानी कि जो हीट जो कंडक्ट हो रही है किसी भी Plane wall के थ्रू, तो हम वन डायमेंशन की बात कर रहे हैं। और अगर वन डायमेंशन की बात करते हैं तो हम सिर्फ यहाँ पर बात कर रहे हैं कि ये जो है वो यानी कि हीट जो ट्रांसफ़र हो रही है वो इस डायरेक्शन की तरफ हो रही है, जो डायरेक्शन में क्यू एक्स लेके चल रहा हूँ कि जो एक्स डायरेक्शन की तरफ सिर्फ यहाँ पर वन डायमेंशन की बात हो रही है, इसलिए हमने यहाँ पर क्या किया एजम्पशन लेके चले हैं कि वन डायमेंशन का जो है heattransfer हो रही है वन डायमेंशन में, मतलब एक्स डायरेक्शन की तरफ। और ये स्टेडी स्टेट यानी कि कंडीशन है। स्टेडी स्टेट कंडीशन का मतलब ये होता है कि जितनी हीट हमने यहाँ पर दी उतनी हीट यहाँ पर आपको मिलेगी। मतलब यहाँ पर सपोज क्यू एक्स अगर यानी कि हीट हमने ट्रांसफर किया तो वहीं आपको यहाँ पर जो है वो उतनी हीट मिलेगी, यहाँ पर बीच के अंदर कोई भी हीट है वो स्टोर नहीं होगी। ओके, उसके बाद में सेकंड एजम्पशन है नो इंटरनल हीट जनरेशन। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि जो यहाँ पर जो है इस वॉल के अंदर यानी कि इस, इस बॉडी के अंदर कोई भी हीट जनरेट नहीं होगी। ओके, क्योंकि ठीक है, उसके बाद में हम बात करते हैं कि कोई भी यानी कि हीट जनरेट, जनरेट नहीं होगी इस वॉल के अंदर। और जबकि जो थर्ड जो एजम्पशन है वो हमने लिया है कि यूनिफॉर्म वैल्यू ऑफ के, कि यहाँ पर जो thermalconductivity होगी वो आपकी यूनिफॉर्म होगी, जो हमने इस वॉल की जो thermalconductivity लेके चले वो के लेके चला है हमने। ओके, और यहाँ पर एरिया जो होगा वो भी आपका इस जो यानी कि इस बॉडी का एरिया वो हमने ए मान के चला है। ठीक है, तो और हमने यहाँ पर लिया है कि जो टेम्परेचर है वो which is the function of the x, x यहाँ, ठीक है, तो यहाँ पर जो है एक्स जो जिस डायरेक्शन की हम बात कर रहे हैं उसी डायरेक्शन में बात कर रहे हैं कि यहाँ पर जो टेम्परेचर है उसी का फंक्शन है। ओके, सो चलिए, सो गाइज आपने जो है फोरियर लॉ ऑफ की Heat Conduction पढ़ा था, तो fourierlawofheatconduction में डिफाइन किया गया था कि जो rate of the rate of heattransfer by conduction is directly proportional to the area which is normal to the direction of heat transfer and also directly proportional to the temperature gradient in the direction of heat transfer. कि फोरियर ने एक लॉ दिया था जिसमें डिफाइन किया गया था कि जो हीट जो ट्रांसफ़र होगी वो आपकी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल करेगी एरिया के, कि जो क्यू जो है वो यानी कि हीट जो ट्रांसफ़र करेगी वो ए के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी, लेकिन जो हीट जो ट्रांसफ़र होगी वो एरिया जो एरिया के परपेंडिकुलर होगा। कि अगर सपोज आपको ये वॉल है और इस वॉल के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में heattransfer होगी। ओके, दूसरा फोरियर ने बोला था कि जो, जो heattransfer होगी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल करेगी टेम्परेचर ग्रेडियंट, मतलब D T upon D X. Okay, so इससे हमने एक क्वेश्चन जो यानी कि इक्वेशन ड्राइव की थी, जो कि हमें पता चला कि हीट जो ट्रांसफर होगी वो माइनस का के ए और D T upon D X हमने वहाँ पर क्या किया, फाइंड किया था। ओके, सो इसी से हम क्या करेंगे, यहाँ पर heat conduction through plane wall जो है उसी के थ्रू हम निकालने वाले हैं। तो चलिए गाइज मैं इसको पहले आपको समझा देता हूँ कि सपोज यहाँ पर हमारे पास कोई वॉल है और इस वॉल से हमने क्या किया, इस डायरेक्शन में एक्स डायरेक्शन की तरफ हमने क्या heattransfer किया, जो क्यू एक्स heattransfer हो रही है। तो जितनी heattransfer यहाँ होगी उतनी यहाँ पर heattransfer होगी। ओके, जितना यहाँ से हम इन दे रहे हैं, जो जितनी क्यू इन होगा उतना ही क्यू आउट होगा। क्यों? क्योंकि हमने बता दिया जप्शन के अंदर, क्योंकि स्टेडी स्टेट कंडीशन है। ओके, जिसकी thermalconductivity हमने के मान ली, इसका एरिया जो है हमारा ए है। ओके, सो, क्या होता है गाइज, अब मैं यहाँ पर जो आपको जो ये डायग्राम दिखा रहा हूँ नीचे वाला, इसमें क्या है, हमने पहले वाला सेक्शन ले लिया, मतलब जो फ्रंट वाला सेक्शन लिया, जिसमें बता रहा हूँ कि यहाँ पर सपोज एक साइड का जो प्लेन का जो टेम्परेचर है वो टी वन है और दूसरा जो टेम्परेचर है वो इस साइड का जो टेम्परेचर वॉल का वो टी टू टेम्परेचर है। और यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि जो टी वन जो टेम्परेचर है वो टी टू से ग्रेटर देन है, क्योंकि ये जो स्लोप आपको दिख रहा है, ये जो लाइन दिख रही है आपको, जो ड्रॉप होती दिख रही है, इसी का मतलब डिफाइन कर रहा है कि जो टेम्परेचर टी वन होगा वो ग्रेटर देन होगा टी टू से। क्यों होगा? क्योंकि आपको पता होगा कि जब इस वॉल को जब heattransfer मिलेगी तो ऑब्वियसली इसका टेम्परेचर ज़्यादा हुआ एज कंपेयर टू इस, इसके। ओके, अब हम बात करते हैं कि सपोज मैंने क्या किया कि अब मान लीजिए इसकी थिकनेस यहाँ पर x is equal to zero थी इस वॉल के ऊपर, जैसे जैसे यहाँ पर लेंथ बढ़ती, जैसे जैसे यहाँ पर आपकी जो है कि जो इसकी थिकनेस बढ़ रही है, वैसे वैसे क्या हो इसकी एक्स एन की is equal to इस एंड पर क्या हो x is equal to L हो जाता है। ओके, सो क्या हो रहा है गाइस, अब हम बात करते हैं, इसको ड्राइव करने की कोशिश करते हैं कि सपोज मान लीजिए कि इसमें जो टेम्परेचर जो डिफरेंस आ रहा है वो इतना आ रहा है कि ये जो टेम्परेचर डिफरेंस है वो डी टी है और ये जो थिकनेस हमारे पास यहाँ पर वो डी एक्स है। ओके, तो इसका मतलब क्या हो रहा है, अब चलते हैं हम कि सपोज यहाँ पर हमने Fourier law of heat conduction की बात की, जहाँ पर आपको पता है Q is equal to minus का K A D T upon D X. तो मैं क्या करता हूँ कि इस डी एक्स को इधर ले जाता हूँ, ओके, और which is equal to minus का के ए और डी टी। ओके, अब हम क्या करते हैं कि इसको जो है हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो इंटीग्रेशन कर देते हैं इस बोथ साइड, तो यहाँ पर जो है डी एक्स को इंटीग्रेट कर देंगे, यहाँ पर डी टी को इंटीग्रेट कर देंगे। ओके, क्योंकि हमें फाइंड आउट करना है यहाँ पर कि heattransfer जो होगा heat conduction through plane wall के थ्रू कितना होगा। तो क्या होता है गाइस, अगर हमें पता है कि यहाँ पर x is equal to zero है और कहाँ तक जा रहा है x is equal to L, तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर x is equal to zero से लेके एल की बात कर रहे हैं, जबकि जो टेम्परेचर है यहाँ पर वो क्या है टी वन से लेके यहाँ तक जो फाइनल टेम्परेचर है वो आपका टी टू है। ओके, जब हम इसको इंटीग्रेट करेंगे तो आपको पता है कि यहाँ पर जो हमारे पास एक्स आएगा और एक्स एन की इज इक्वल टू जीरो से एल हो जाएगा, और यहाँ पर माइनस का के ए और यहाँ पर जो टेम्परेचर होगा वो इंटीग्रेट करने के बाद में टी वन से लेकर टी टू आ जाएगा। ओके, उसके बाद में क्या हुआ कि क्यू वन की इज इक्वल टू यानी कि एल माइनस का जीरो हो जाएगा और यहाँ पर जो है वो के ए, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर क्या वो टी टू माइनस का टी वन आएगा, लेकिन यहाँ पर माइनस का साइन बाहर है, इसलिए मैं क्या करता हूँ इसको टी वन माइनस का टी टू कर लेता हूँ। ओके, सो यहाँ पर क्या होगा guys, Q is equal to K A T one minus का टी टू अपॉन में एल। तो ये जो है वो heat conduction through the plane wall हो रहा है। ओके, तो यहाँ पर जो यूनिट होगी heattransfer की, अब आपको पता है कि वोट के अंदर आएगी। सो गाइज I hope आपको समझ में आ गया होगा कि Q is equal to K जो है वो आपकी thermalconductivity, ए आपका एरिया, टी वन टेम्परेचर आपका दे रखा है एक साइड का टेम्परेचर इस, इस वॉल का, जबकि टी टू टेम्परेचर आपको दे रखा है इस वॉल का टेम्परेचर, और आपको यहाँ पर जो लेंथ जो थिकनेस दे रखी है वो एल यहाँ पर आ गई। ओके, एल थिकनेस हमने यहाँ पर मानी थी इसकी वॉल की। ओके, सो आई होप आपको समझ में आ गया हो कि heat conduction through plane wall की बात क्या की हमने, कि यहाँ पर जो है वो स्टेडी स्टेट कंडीशन हमने बात करी, कोई हीट इंटरनल हीट जनरेशन नहीं हो रहा था, और यूनिफॉर्म वैल्यू हमने के की मान के चली, और हमने बोला कि जो टेम्परेचर है वो फंक्शन किसका, एक्स का। ओके, सो आई होप आपको ये सारा समझ में आ गया होगा कि इसका मतलब क्या है यहाँ पर Q is equal to K A T one minus का टी टू अपॉन में एल। ओके, मैंने अब नेक्स्ट टॉपिक के अंदर अब जो है कंपोजिट वॉल के बारे में बात करने वाले हैं। I hope आपको वो भी अच्छा लगेगा। अगर आपको ये टॉपिक अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you so much.